स्वागत है आपका मेरे Rasoi ka safar में। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। इसे मैं बिना लहसुन, प्याज और टमाटर के बनाऊँगी। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने की विधि। मैंने छः आलू उबाल कर रखे हैं। अब हम इसे हल्का सा मैश कर लेंगे। आप चाहे तो इसे काट भी सकते हैं। अब हम इसे यूँ प्रेस करेंगे ताकि यह थोड़ा सा मैश हो जाए और जो बड़े टुकड़े रह जाते हैं उसे अलग से हम इस तरीके से मैश कर लेंगे। अब ये आलू सब्ज़ी बनाने के लिए तैयार है। एक कढ़ाई में एक टेबलस्पून तेल हम गर्म करने के लिए रखेंगे। जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाए तब हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से चटक जाना चाहिए। जीरा के चटकने के बाद मैंने इसमें एक तेज़पत्ता डाला है। अब मैंने फ्लेम को कम कर दिया है और इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर हम इसमें डालेंगे। ध्यान रहे कि जब हम इन मसालों को डालते हैं तो ये लो फ्लेम में होना चाहिए, अन्यथा मसाले जल जाएँगे। थोड़ा सा इसे हम चला लेंगे। लगभग एक मिनट तक लो फ्लेम में इसे भुनने के बाद हम इसमें मैश किए हुए आलू डालेंगे। अब हम इसे अच्छे से चला लेंगे। इसकी फ्लेम अभी भी लो में ही है। थोड़ी देर इसे चला लेने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम में कर देंगे। मसाले इसमें अच्छी तरीके से मिल जाने चाहिए। और अब मैंने इसे मीडियम फ्लेम में कर दिया है। बीच-बीच में इसे चलाते हुए लगभग दो तीन मिनट तक हम इसे पकाएँगे। और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मैंने आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डाला है। एक चम्मच किचन किंग मसाला हम इसमें डालेंगे। किचन किंग मसाला मैं घर में ही तैयार करती हूँ। और अब एक चम्मच चाट मसाला। मैंने चाट मसाला डाला है इसलिए आमचूर नहीं डालूँगी, क्योंकि चाट मसाला में भी खट्टापन होता है। अब अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेंगे। इसमें स्वादानुसार नमक डालना है। नमक डालते वक्त ध्यान रखिएगा कि चाट मसाला जो हमने डाला है उसमें भी नमक होता है, तो उस हिसाब से हमें नमक डालना है, वरना नमक अधिक हो जाएगा।
और अच्छे से इसे यूँ मिलाने के बाद मैंने इसमें आधा लीटर पानी डाला है। शुरू में यह थोड़ा पतला लग सकता है, लेकिन अब हम इसे उबलने देंगे और एक बार जब इसमें उबाल आ जाए उसके बाद हम इसे ढाँक देंगे और ढाँक कर इसे धीमी आंच में दो तीन मिनट तक पकाना है। अब इसमें उबाल आ गया है तो मैंने ढाँक दिया है। दो तीन मिनट के बाद हम इसे देखेंगे। इस सब्ज़ी को इस वक्त अधिक गाढ़ा करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे जैसे यह ठंडा होता जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा। अब हम इसमें थोड़ी कसूरी मेथी डालेंगे। एक टीस्पून के लगभग मैंने इसमें कसूरी मेथी डाला था, लेकिन सॉरी फ्रेंड्स, कसूरी मेथी डालते वक्त मेरा कैमरा ऑफ हो गया था। फ्लेम को अब मैंने बंद कर दिया है और हमारी ये सब्ज़ी अब सर्व करने के लिए तैयार है। आप इसे पूरी के साथ परोस सकते हैं। ये इस तरीके की ग्रेवी वाली आलू की सब्ज़ी पूरी के साथ बहुत अच्छी लगती है। आशा है आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.